तो चले देख लिए तब कर चाठ याँ पर यहां पर किया और चो पहले estr ca चा тобой यहां पर आज की मूंवेंट देखेंगा तो हमार्केट में को भी बड़ी मुवेंट देखने को ने मिली। कि अगधर मार्केट साइड़ से मार्क नीचे की तरफ ही जा रहा है देखिए किद नीचे गिरा हुआ है कर लेते पहले 15 मुन करद करें आप और याँ यह ठी pensar देखिए मैकिन का मुमेड है अंप कितनल dakika तब किद रहे यहांपे देखिए लगा चुका है देखिए आपर उसके बाद से मार्केट देखे कुछ दिन पहले का उसके बाद से मार्केट देखो के तो यहां पर गिरते गिरते चला गया नहीं चेकी तरब और अब तक का है कितना लगा है इनफोसिस का है अब यहां पर देखो गहें तो यह मार्केट किसी साब से मार्कट निचे की तरब बितल्ट यहां पर दिखने के यहां पर इस सपोर्ट आपको तक यह तो हम इसे मार्कट दिया किए यहां पर को च्छा टार के तो यहां पर इसके बस देखें जैसे यहां पर किया मार्केट ने यह देखें यह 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 देखिए यह पॉइंट यह आया पर करीब यह देखें, यह आपर यह देखें, यह ब्रेक करने के कोशिज कर रहे है आप देख रहा है, ब्रेक करने के कोशिस कर रहा है मैं आपको चार्ट में क्लियर बता रहा हूं आपको पीछे की तरफ लेकर जाके वंडे का चार्ट में सब कुछ रख करके आपको मैं बता रहा हूं देखिए यहां पर चार्ट यह ब्रेक करने के कोशिस कर रहा है यहां पर तो देखिए यहां आप है 12 से कांट काकर रिबा सकता है मारकेट यहां पर इसके नीचे आएगा इसको ब्रेयक करेगा तो इसके नीचे आने आपको यह तो होगे अपना सपोर्ट इधर होगा आपका रेस्टेंस देखिए यह पूंट देखिए अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता है और आपको कोई भी स्टोक अगर किसी को लोस में चल रहे तो इसको सेल करने के जुरूत नहीं क्योंकि आइटी सेक्टर है युएस का मार्केट जैसे अभी इंफिलेशन का कान्ट जो भी बढ़ा वहां पे दबाओ वह सब पूरा का पूरा कम हो जाएगा और आइटी सेक्टर में उपर स उच्छाल आएगे तो एक ये बार में उच्छाल आएगे क्योंकि ये जिसी साफ से बड़े स्टोक घटते हैं उसी साफ से डबल स्टोक बढ़नी के तैयारी में रहते हैं तो यहां पे देखो गे तो यह सपोर्ट आपको मैंने बताया जोड़ा 244 के करीब है और दूसरा म को सब्सक्राइब करें थेंक्यों फोलोजिंग जेहन जे बारत